आज के नए युग में मुख मैथुन जो है सेक्स फोर प्ले का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टेक्निक है। बहुत बहुत सारे जो कपल्स हैं इस टेक्निक का यूज़ करते हैं। हो सकता है कि शायद वो रोज़ ना करते हों या वो रोज़ करने में कंफर्टेबल ना हो, लेकिन वीक में दो तीन बार या जब भी उनका मूड माहौल बन जाता है तब वो इस टेक्निक का प्रयोग ज़रूर करते हैं। देखिए, जो पुराने ज़माने में कपल्स थे उनके बच्चे कितने हुआ करते थे, आठ नौ बच्चे हुआ करते थे। शायद मेरे एंगल से अगर आप देखें तो ये बच्चे इसलिए हुआ करते थे क्योंकि उनके पास जो मर्दों के पास जो छिद्र हुआ करता था, जहाँ पे वो सेक्स किया करते थे या जहाँ से उन्हें आनंद मिलता था या जहाँ पर कुछ करके वो औरत को आनंद दिला पाते थे, बस वो योनि ही तो था और कोई छिद्र के बारे में उनको इतना पता नहीं था। ऐसे तो ये बहुत बहुत पुराना मेथड है, पाँच हज़ार साल पुराना मेथड है। अगर आप देखें कि तांत्रिक सेक्स में भी इसका उल्लेख किया गया है और कामसूत्र पुस्तक में भी इसका उल्लेख है। अगर मध्य प्रदेश के खजुराहो मंदिर में आप जाएं, जो कि सागर के पास में है, छतरपुर के पास, तो वहाँ के पुराने मंदिरों में ऐसी मूर्तियाँ हैं जिसमें मुख मैथुन के बारे में क्लियरली हम देख सकते हैं। तो ये टेक्निक कोई नई तो नहीं है, लेकिन शायद आपके लिए नई हो या आप प्रैक्टिस न करते हो। देखिए, मैं तो ये कहता हूँ कि जब आप शादी करने जाते हैं, चाहे आप लड़के हो या लड़की हो, आपको ज़रूर अपनी सेक्सुअल प्रेफरेंसेस के बारे में पहली या दूसरी मुलाकात शादी से पहले ही अपने पार्टनर को बता देना चाहिए, नहीं तो फिर ज़िंदगी आपकी आस और प्यास में बीत जाएगी। आप उस असीम सुख का अनुभव कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपकी सेक्सुअल प्रेफरेंसेस को आपने खुले रूप से अपने पार्टनर को नहीं बताई है। हो सकता है कि आप बहुत ही कामुक इंसान हैं, आप एक लड़के हैं या लड़की हैं, डजेंट मैटर, और अगला जो है वो थोड़ा ट्रेडिशनल और ऑर्थोडॉक्स हो और वो ऐसी घटनाओं को या ऐसी जो मेथड्स हैं जो सेक्स के दौरान आप घटनाएं या क्रियाएं करते हैं, जैसे कि मुख मैथुन है, इसको बहुत ही गलत मानते हो, तो फिर यार आपकी सेक्सुअल लाइफ की में बहुत मुश्किलें पैदा होने वाली है। मैं तो कहूँगा कि आपकी सेक्स लाइफ की बिल्कुल एल लग जाएगी। इसलिए आपको पहले ही बात कर लेनी चाहिए। मुख मैथुन कामुक लोगों के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और मैं आज आपके साथ एक बहुत इम्पॉर्टेंट टेक्निक के बारे में बात करने वाला हूँ, मुख मैथुन के संबंध में। I am sure आपको इस बारे में जानना है और अगर आपको जानना है तो एक ही चीज़ करना है, आपको मेरे साथ पूरे वीडियो में बने रहना है। अभी तक अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना है। मुख मैथुन करने से पहले दो या तीन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। पहली बात यह है कि अगर आप एक मेल हैं या फिर फीमेल हैं, मैं फिर बोल रहा हूँ डजेंट मैटर, अपने प्राइवेट ऑर्गन के आसपास अगर कोई बालों का गुच्छा है या बहुत सारे बाल हैं तो उनको ट्रिम कर दीजिए, वैक्स कर दीजिए या फिर उन्हें निकाल दीजिए। पहली बात, जब भी कोई औरत आपके लिंग के नज़दीक अपने मुंह को लाएगी सेक्स करने के लिए, मुख मैथुन करने के लिए, फोर प्ले के दौरान या नॉर्मल सेक्स के दौरान भी, और अगर थोड़ा भी बाल उनके मुंह में चला जाता है तो बड़ा ऑड लगता है। हो सकता है कि अगली बार वो सेक्स के लिए या मुख मैथुन करने के लिए राजी ही ना हो। इसी प्रकार से कोई फीमेल है, उसके भी योनि में एक जंगल बना हुआ है, पूरे बालों का गुच्छा है, तो वो मर्दों के मूड को भी ऑफ कर सकता है। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि बालों को केयरफुली निकाल देना है। वैक्सिंग जो है वो एकदम लास्ट टेक्निक होनी चाहिए। इससे पहले की टेक्निक्स जो आती हैं, ट्रिमिंग आप कर सकते हैं या फिर शेविंग और वैक्सिंग से बचना चाहिए आपको, ठीक है, क्योंकि वैक्सिंग जो है इसमें वैक्स में काफ़ी सारे केमिकल्स होते हैं और ये जो एरिया होता है आपका प्राइवेट पार्ट, ये बहुत ही नाजुक होता है। इस पर अगर आप वैक्सिंग करेंगे तो फिर नॉर्मल वैक्स जो जो मिलता है बाज़ार में, फेम का है या किसी एन फ्रेंच का है, इसका अगर प्रयोग करेंगे तो फिर यहाँ पर रेडनेस आ सकती है इस एरिया में या डिसकलरेशन हो सकता है स्किन का। फिर तो यार बहुत अजीब लगने वाला है आपको। जो विजुअल सुख मिलता है किसी औरत को या किसी आदमी को अपने पार्टनर के प्राइवेट पार्ट को देखकर, उससे आप उन्हें महरूम कर देंगे। तो ये आप बात आपको ध्यान रखना है, trimming is the best method. और ऐसा वैक्स मिलता है बाज़ार में जो कि आपको फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन पे मिल जाएगा, जो कि इतने केमिकल्स उसमें नहीं होते, जो जलन पैदा नहीं करेगा इस एरिया में। मतलब आप सर्च करिएगा कि वैक्स फॉर वेजाइनल एरिया, तो आपको मिल जाएगा। योनि के लिए वैक्स या लिंग के लिए वैक्स, तो वो मिल जाएगा आपको। दूसरी बात है कि ये जो आपकी योनि है या फिर आपका लिंग है, इसमें से खुशबू आनी चाहिए, इसमें से बदबू नहीं आनी चाहिए। तो जैसे आप जानते हैं पुरुषों में तो यूरिन भी लिंग के द्वारा ही पास होता है और वीर्य भी वहीं से पास होता है। तो जब औरत मुख मैथुन करेगी और अगर उसको समझो कि स्मेल आ जाती है यूरिन का, तो फिर अगली बार वो करेगी नहीं, वो आपसे नाराज़ हो जाएगी, बोलेगी नहीं ये नहीं करना है।
लेकिन अगर कोई मर्द भी है तो उसको तो ध्यान रखना है कि भाई अपना एरिया बिल्कुल साफ़ रखना है, खुशबूदार बनाना है। औरत की योनि से भी काफ़ी बार बहुत बहुत बदबू आती है। डायबिटीज़ के कारण हो सकता है, थायराइड के कारण हो सकता है, या वो साफ़ सफाई नहीं रख रही है, बैक्टीरियल ग्रोथ हुआ है इस कारण से हो सकता है, कोई भी कारण हो, इस पर परफ्यूम लगाना है। अगर नॉर्मल परफ्यूम जो मिलता है बाज़ार में वो आप लगा लेते हैं तो आपको जलन बहुत हो जाएगी। और दूसरी बात यह है कि जब वो मुख मैथुन आप करेंगे, चाहे मेल हो या फीमेल हो, तो नेचुरल टेस्ट जो आता है योनि का या नेचुरल टेस्ट जो आ रहा है लिंग का, वो आपको नहीं मिल पाएगा। आप अपनी पार्टनर के नेचुरल टेस्ट को महसूस करना चाहते हैं, वो आप महसूस नहीं कर पाएंगे क्योंकि वो परफ्यूम का टेस्ट जो कड़वापन है वो आने लगेगा। मेरा सजेशन है कि बेला कंपनी है, इसका वेजाइनल परफ्यूम आता है, पेनाइल परफ्यूम आता है। अगर ये परफ्यूम आप फ्लिपकार्ट या अमेज़ॉन से ख़रीदते हैं, इसमें एक तो केमिकल्स बहुत कम है और दूसरी बात यह है कि बहुत माइल्ड है और तीसरी बात यह है कि इसमें कोई टेस्ट नहीं है। नहीं तो फिर आप रेक्सोना या निविया का रोल ऑन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस एरिया पर आप स्प्रे यूज़ ना करें अल्कोहल वाला, इससे कैंसर भी हो सकता है। बहुत सारे स्प्रे में ऐसा मटेरियल रहता है जो कार्सिनोजेनिक रहता है, तो इस कारण से वो यूज़ ना करें। और बेला का आप यूज़ कर सकते हैं, निविया रेक्सोना का यूज़ कर सकते हैं। जो भी बातें मैं आपसे कर रहा हूँ, अगर आपको अच्छा लग रहा है तो आप वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। हो सकता है कि आपके फ्रेंड्स को भी ऐसी इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत हो तो ज़रूर ज़रूर उनके साथ शेयर करिएगा। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा जिससे मेरे सारे वीडियोस आपको आसानी से मिल जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स, अब जो टेक्निक की मैं बात करना चाहता हूँ, ये जो आपकी लिप है, इसके नीचे का जो एरिया है जिसको हम कहते हैं ज़ुबान या फिर टंग है या जीभ है, इससे ही काम करना है। और औरत की जो योनि है इसके पास आप जाएंगे और ऐसा कुछ करना है जिससे कि औरत आसमान पे पहुंच जाए। आपको जिम्मेदारी उठाना है, ठेका लेना है, सुपारी लेनी है कि आपकी वाइफ को आप रोज़ रोज़ एकदम चांद पे ले जाएंगे। और कैसे ले जाएंगे इसका मैं टेक्निक बताऊं, इससे पहले मैं आपको थोड़ा स्ट्रक्चर बता दूं, क्योंकि बिना उस एरिया को ठीक से जाने आप इस टेक्निक को कर ही नहीं पाएंगे। देखिए, बहुत सारे मर्द हैं वो यही सोचते हैं कि इंसर्शन यानी कि ठोकना, यानी कि लिंग को योनि में घुसाना, उतारना और उसके अंदर इन आउट करना, यही सबसे ज़्यादा औरत को सुख दे सकता है। लेकिन वो गलत है।
देखिए, बहुत सारी औरतें हैं जिनसे मैंने बात की, मेरे फेसबुक अकाउंट पर है, मेरी फ्रेंड्स हैं, उन लोगों ने कहा कि सबसे ज़्यादा आनंद उन्हें क्लिट को टच करने पे ही मिलता है और कोई मर्द अगर क्लिट को अपने जीभ से टच करे, इससे बड़ा आनंद उनको मिलता ही नहीं है। इसलिए मैं आपसे बताता हूँ, इस टेक्निक का ज़रूर आप यूज़ करिए। और जो योनि होती है ना, उसके बाहर का एरिया होता है, उसे वल्वा कहा जाता है, जो लिप्स जैसे दिखते हैं दो। इसके अंदर वेजाइनल डक्ट रहता है। वेजाइनल डक्ट भी क्या है कि तीन या सवा तीन इंच या चार इंच के बाद अंदर कोई सेंसेशन है ही नहीं। अगर आप लिंग को भी डाल रहे हैं तो फिर याद रखिए कि तीन, सवा तीन, चार इंच तक ही उनको सेंसेशन या आनंद मिलता है। उसके अंदर ज़्यादा आप डालेंगे तो फिर उनको ज़्यादा दर्द होगा, आनंद कम लेकिन दर्द ज़्यादा होगा। आपकी ज़बान को या आपकी जीभ को भी ज़्यादा अंदर नहीं घुसाना है। <coughs> आप उत्तेजित हो रहे हैं और आपका जो, आपकी जो जीभ है इसको आप अंदर ही अंदर, अंदर ही अंदर घुसा रहे हैं ज़्यादा, उससे ज़्यादा उत्तेजना उनको नहीं होगी। लेकिन अगर आप जीभ को ऐसे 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 मूवमेंट देंगे सभी तरफ, और मोर इम्पॉर्टेंटली ये जो क्लिट होता है ना, ये वेजाइनल डक्ट के थोड़ा ऊपर होता है, ऊपर की साइड होता है, जिसे हम कहते हैं जी स्पॉट भी, जी स्पॉट उबड़ खाबड़ एरिया होता है उनका, और वहाँ पर क्लिट होता है, क्लिटोरिस। इस एरिया को आप ज़बान से टच भी कर देंगे ना तो उनको बहुत बहुत आनंद आने वाला है। और इसको बहुत हार्ड टच नहीं करना है, लेकिन धीरे धीरे, ये एक आर्ट है, ये एक साइंस है। अब आप बोलोगे कि आप, अब आप बोलेंगे कि ये कॉमर्स भी है, भाई साहब आप कौन सा नशा करते हैं ऐसा आप मुझसे पूछेंगे। नहीं नहीं, मैं नशा नहीं करता हूँ कोई भी, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि ये सही में एक विज्ञान भी है, एक कला भी है। जो इस कला में माहिर हो जाएगा वह औरत को बहुत बहुत सुख दे पाएगा। जब वो औरत को बहुत बहुत सुख दे पाएगा तो औरत उस आदमी के साथ हमेशा ज़िंदगी में खड़ी रहेगी। एक सेटिस्फाइड औरत आपके दुख सुख में खड़ी रहेगी। आपको दीन जगत की चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है। आपकी आधी जिम्मेदारियां वो उठा लेगी। सही मायनों में आपकी अर्धांगिनी बनेगी अगर ये मेथड को आप फॉलो करेंगे। जीभ को अंदर लेना है और अंदर लेने के बाद उसको थोड़ा ऊपर उठाना है। देखिए, लिंग से ये नहीं हो पाएगा, लिंग से हो पाएगा अगर आप बहुत ही स्टेमिना आप में ज़्यादा है, खड़े होके सेक्स करोगे तो शायद हो पाए, लेकिन वो भी बहुत मुश्किल पड़ता है, आपको बहुत तकलीफ होगी। आप सोचो लिंग तो ऐसे जाने वाला है, इसको ऊपर की तरफ ऐसे 45 पे कैसे ले जाओगे। लेकिन ये जो आपकी ज़बां है, ये जो आपका जो टंग है या आपकी जीभ है, ये टर्न हो सकती है ऊपर की तरफ। ऊपर की तरफ ही आपको वहाँ पर चूसना है, चाटना है, प्यार करना है, वहाँ पे जीभ से सेंसेशन एक बार करके तो देखो, इतनी उत्तेजित हो जाएगी औरत।
इतनी सिसकारियाँ मारेगी कि आपको दरवाज़ा बंद करके काम करना है। आपको ये सोचना आसपास कोई हो नहीं, पहली बार कर रहे हो अगर, इतनी सिसकारियाँ मारेगी औरत कि आप सोच ही नहीं पाएंगे। वो आपसे बोल उठेगी कि आज जो मुझे फील हुआ है ये कभी नहीं हुआ है। अगली बार से जब आप ऑफिस में या बिजनेस में जाओगे, बार-बार मैसेज आएंगे, मिलने के लिए आतुर हो जाएगी। वो जो आपकी अगली है वो आपके प्यार में पगली हो जाएगी। दोस्तों ये टेक्निक आपको करना है। 45 डिग्रीज पे ऊपर टच करना है, जी स्पॉट पे क्लिट पे करना है, अंदर ज़्यादा नहीं घुसाना है, ठीक है। तो जो भी इंफॉर्मेशन मैंने दी है अगर आपको समझ में आई है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन आपके साथ साझा करते हुए। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।